हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बालमुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanXp। तो ट्रिपल सी एग्जाम स्टार्ट होने में सिर्फ एक दिन बचा है, तो जितना भी टाइम बचा है इस टाइम आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.gyanxp.com पे जा सकते हैं। यहाँ पे आपको होम पेज पे हिंदी और इंग्लिश में दोनों में टेस्ट देने का ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पे जितनी बार टेस्ट देंगे हर बार आपको 100 नए क्वेश्चंस मिलते रहेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करते रहिए और साथ में ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस भी देखते रहिएगा, जो कि ट्रिपल सी न्यू सिलेबस पे बेस्ड आपको यहाँ पे क्वेश्चंस मिलते रहेंगे। ओके, तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन और इन सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, ओ एस एस का पूर्ण रूप क्या है? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ चुका है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D, open source software. और अगला क्वेश्चन है, फाइल की अनुमति 764 का अर्थ है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन जुड़ा हुआ है लाइनक्स फाइल परमिशन से। तो यहाँ पे पूछा गया है फाइल की परमिशन 764 का क्या अर्थ है। तो सबसे पहला ऑप्शन है हर कोई पढ़ सकता है, समूह मीन्स ग्रुप केवल निष्पादित मीन्स एग्जीक्यूट कर सकता है और मालिक मीन्स ऑनर पढ़ और लिख सकता है। अगला ऑप्शन है यहाँ पे हर एक पढ़ सकता है मीन्स हर कोई उसे पढ़ सकता है इस फाइल को, मालिक मीन्स ऑनर सहित समूह मीन्स ग्रुप लिख सकता है और अकेले मालिक निष्पादित मीन्स एग्जीक्यूट कर सकता है। ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है, इसको अच्छे से समझिएगा। और अगला ऑप्शन है हर कोई पढ़ और लिख सकता है लेकिन अकेले मालिक निष्पादित मीन्स एग्जीक्यूट कर सकता है। और लास्ट ऑप्शन है हर एक पढ़ सकता है और अमल कर सकता है। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करते रहिए। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पिछले महीने ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है हर एक पढ़ सकता है, मालिक सहित समूह लिख सकता है और अकेले मालिक निष्पादित कर सकता है। तो इसको अच्छे से समझ लीजिए। जो फाइल परमिशन 764 है उसका मतलब होता है कि उस फाइल को हर कोई रीड कर सकता है और मालिक मीन्स ऑनर या फिर ग्रुप उसे राइट कर सकता है और अकेले ऑनर के पास एक परमिशन होती है, जैसे कि लास्ट पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है अकेले मालिक उसे निष्पादित मीन्स एग्जीक्यूट कर सकता है, मीन्स उस फाइल को केवल ऑनर जो होगा उस फाइल का उससे ही एग्जीक्यूट करने की परमिशन होती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप चाहें तो अलग से नोट डाउन भी कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, अपनी ट्वीट देने के लिए किस सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, I hope आप सभी को पता होगा। और ये सभी क्वेश्चन पिछले महीने ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए हैं, ये मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हमने सितंबर मंथ के लिए जितने भी ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस अपलोड किए हैं सभी ऐसे क्वेश्चंस हैं जो ट्रिपल सी एग्जाम में पिछले महीने पूछे जा चुके हैं। तो सभी प्रीवियस वीडियोस को भी आप देखते रहिए, जो कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, ट्विटर का इस्तेमाल करते हैं।
और अगला क्वेश्चन है, आधार नंबर में कितने अंक होते हैं? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है और कल के लिए एक छोटा सा अपडेट है। कल के टेस्ट में हम 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट Questions डिस्कस करेंगे, जो कि अगस्त मंथ में ट्रिपल सी एग्जाम में कई कई बार ये क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं। तो कल का टेस्ट देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट Questions आपको मिलेंगे ऑनलाइन टेस्ट में। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, 12 डिजिट्स होते हैं। और अगला क्वेश्चन है, कैड का पूर्ण रूप क्या है? तो फुल फॉर्म का एक अलग से मैंने वीडियो अपलोड किया है जिसमें आपको 100 फुल फॉर्म्स मिल जाएंगे, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और ये सभी क्वेश्चंस ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B, computer aided design. Okay, अगला क्वेश्चन है, ईमेल भेजने पर नेटवर्क द्वारा त्रुटि होने पर मैसेज कहाँ जाता है? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आउट बॉक्स। जब आप किसी को मेल भेजते हैं और वहां पे नेटवर्क प्रॉब्लम होती है तो उस केस में क्या होता है कि आपका मेल पेंडिंग में रहता है और उस टाइम पे आपका मेल स्टोर रहता है आउट बॉक्स में। जैसे आपका मेल सेंड हो जाता है वो ऑटोमेटिक सेंट बॉक्स के अंदर चला जाता है। और अगला क्वेश्चन है, I M E I number में कितने डिजिट होते हैं? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर मिल चुका है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी 15 या 17। ओके, अगला क्वेश्चन है, ओडीएफ का पूर्ण रूप क्या है? बिल्कुल सही, राइट आंसर आ चुका है। इस क्वेश्चन का right answer option C, open document format. और अगला क्वेश्चन है, यूपीआई पिन में कितने डिजिट होते हैं? 4, 5, 7 या फिर 8? तो जब आप भीम ऐप में लॉगिन करते हैं तो आपको पता होगा कितने पिन्स की रिक्वायरमेंट होती है, कितने डिजिट के पिन की रिक्वायरमेंट होती है। बिल्कुल सही, राइट आंसर है ऑप्शन ए, 4 डिजिट की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन अगर हम यूपीआई के द्वारा कोई ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं, किसी को पेमेंट सेंड करना चाहते हैं, तो हमें ट्रांजैक्शन पिन 6 डिजिट का रिक्वायर्ड होता है। और अगला क्वेश्चन है, नेस्कॉम का पूरा नाम क्या है? ये काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है, पिछले महीने कई बार रिपीट हुआ है और चैप्टर नंबर 7, 8, 9 से मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। जैसे कि पिछले महीने ऐसा हुआ है 7, 8, 9 चैप्टर्स के ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसके लिए मैंने अलग से वीडियोस भी अपलोड कर दिए हैं और इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जहां से आप 7, 8, 9 चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट Questions देख पाएंगे। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का right answer option A, national association of software and services company, जिसका फुल फॉर्म है।
और अगला क्वेश्चन है, पेटीएम कारोबार स्थानांतरित मींस ट्रांसफर करता है, digital payment, e wallet, online bank या फिर इनमें से कोई नहीं। ये थोड़ा सा लॉजिकल है, देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएंगे। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ चुका है। इस क्वेश्चन का right answer option A, digital payment. Paytm business को डिजिटल पेमेंट पे ट्रांसफर करता है। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में फॉर्मूला इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या है? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का right answer option B, control plus F two. तो इसको अगर आप प्रैक्टिकली देखना चाहते हैं तो सिंपली आपको कैल्क ओपन करना है और यहाँ पे कंट्रोल एफ टू प्रेस करना है। और जैसे आप यहाँ पे कंट्रोल एफ टू प्रेस करेंगे, यहाँ पे फंक्शन का अलग से डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है और यहाँ से आप कोई भी फंक्शन सेलेक्ट करके उसे इंसर्ट कर सकते हैं। ओके, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, ब्लूटूथ किस प्रकार का नेटवर्क है? लैन, मैन, वैन या फिर पैन? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D, PAN. Personal area network का एक उदाहरण होता है ब्लूटूथ। और कई बार एग्जाम में यह भी पूछा जाता है ब्लूटूथ की यूनिट क्या है, तो पिकोनेट होती है ब्लूटूथ की यूनिट। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और अगला क्वेश्चन है, I am का पूर्ण रूप क्या है? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का right answer option A, instant messaging इसका फुल फॉर्म होता है। और अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत कंप्यूटर की पहचान करने के लिए I M E I महत्वपूर्ण है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फॉल्स, क्योंकि मोबाइल फोन की पहचान के लिए I M E I number का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि कंप्यूटर की पहचान करने के लिए मैक एड्रेस का इस्तेमाल किया जाता है। मैक एड्रेस एक फिजिकल एड्रेस होता है जो कि 48 बिट का होता है। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि मैक एड्रेस कितने बिट का होता है, तो ये 48 बिट का होता है। और अगला क्वेश्चन है, यूनिक्स एक सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर होगा फॉल्स, क्योंकि यूनिक्स एक मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है और ये सिर्फ सी यू आई पे आधारित होता है, मींस कमांड यूजर इंटरफेस पे आधारित होता है। और ये काफ़ी सिक्योर एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसको इंडस्ट्री में काम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
और अगला क्वेश्चन है, पॉस का उपयोग किसके साथ होता है? मींस पॉइंट ऑफ सेल जो मशीन है उसका किसके साथ उपयोग होता है? जैसे कि सबसे पहला ऑप्शन दिया है पिन, सीवीवी, एम पिन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जब आप पॉस मशीन के द्वारा किसी को पेमेंट करते हैं, किसी मर्चेंट को, तो आपको इनमें से किसकी रिक्वायरमेंट होती है, उससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A pin. ATM pin या डेबिट कार्ड पिन की रिक्वायरमेंट होती है जब पॉस मशीन के द्वारा अगर आप किसी को पेमेंट करते हैं। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में सेल की अधिकतम ऊंचाई कितनी होती है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप चाहें तो इसको अलग से नोट डाउन भी कर सकते हैं। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी 39.37 इंच। तो अगला क्वेश्चन है, कंट्रोल प्लस वाई किसके लिए उपयोग किया जाता है? तो सबसे पहला ऑप्शन है अंडू, रीडू, कट या फिर कॉपी। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी रीडू के लिए एक शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस वाई, जबकि कंट्रोल प्लस जेड अंडू के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, कैल्क में जोड़ने के लिए क्या फॉर्मूला है? ऐड, सम या फिर टोटल, या फिर उपरोक्त सभी इनमें से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी सम। ओके, तो आज के टेस्ट का ये लास्ट क्वेश्चन है। अब टाइम हो गया है कल के टेस्ट में पूछे गए क्वेश्चंस के राइट आंसर बताने का। तो यहाँ पे राइट आंसर डिस्कस करने से पहले एक छोटा सा अपडेट। कल के टेस्ट में हम 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो कल का टेस्ट देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन था, कंप्यूटर स्क्रीन पर ब्लिंक करने वाले प्रतीक को क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कर्सर। और अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर का पावर ऑन करने के बाद तथा कंप्यूटर के स्टार्ट होने के बीच की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बूटिंग। और अगला क्वेश्चन था, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम कितने बिट का होता है? तो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम 32 या 64 बिट का होता है। और अगला क्वेश्चन था, किस विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में स्टार्ट बटन नहीं? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो विंडो 8 में स्टार्ट बटन नहीं था। और अगला क्वेश्चन था, डेट और टाइम कहाँ पर डिस्प्ले होता है? तो ये सबसे नीचे जहाँ पे डेट और टाइम डिस्प्ले होता है उसको बोलते हैं नोटिफिकेशन बार। तो अब टाइम हो गया है आज के क्वेश्चंस का, और इन सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, हाफ स्क्रीन देखने की शॉर्टकट की क्या है?
और अगला क्वेश्चन है एसटीपी एक प्रकार का केबल है जो कि ट्रू फॉल्स में पूछा गया है। और अगला क्वेश्चन है फ्लेम क्या है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में फ्लेम के बारे में पूछा जाता है। और अगला क्वेश्चन है ओएसआई की न्यूनतम लेयर कौन सी है। तो ओएसआई की कई टोटल सेवन लेयर्स होती हैं, तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि अपर लेयर कौन सी है और कई बार पूछा जाता है न्यूनतम लेयर कौन सी है। तो ये सब हम अगले टेस्ट में डिस्कस करेंगे डिटेल में। और आज का लास्ट क्वेश्चन है ई कॉमर्स कंपनी अमेजॉन के संस्थापक कौन है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इनको आप अलग से नोट डाउन भी करें, साथ में इनके राइट आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। तो उम्मीद करते हैं आज के इस वीडियो से काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और कल का टेस्ट देखना बिल्कुल भी मत भूलिए। कल हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, फिफ्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो जिन लोगों का सितंबर में ट्रिपल सी का एग्जाम होने वाला है उन सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ऑन करें ताकि जब भी हमारी कोई लाइव क्लास या लाइव टेस्ट स्टार्ट होता है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। जल्दी हम अक्टूबर मंथ के लिए ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं, तो आप हमारे साथ बने रहिए। आप चाहें तो हमें व्हाट्सएप पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर हमारा स्क्रीन पे दिया हुआ है। आप चाहें तो हमें मेल कर सकते हैं info gyan XP at the rate Gmail dot com. और जिनका सितंबर में ट्रिपल सी का एग्जाम है उन सभी से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपके पास एग्जाम के कुछ क्वेश्चंस रहते हैं, आपको याद रहता है, तो आप हमें व्हाट्सएप पे सेंड कर सकते हैं या फिर हमें मेल कर सकते हैं। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले टेस्ट में कुछ नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.